अब हम अगले नक्शे की ओर बढ़ें। ये अगला नक्शा जो है, इसको देखिए, इसमें लिखा हुआ है द थ्री वर्ल्ड ऑर्डर. क्या लिखा है? The three world order. World order, तीन दुनिया हैं, थ्री, तीन। दुनिया को तीन तरीकों में बांटा गया, तीन हिस्सों में। उनकी आर्थिक उनकी आर्थिक सैनिक ताकत के बल पर तीन भागों में दुनिया को बांटा गया है, इतिहास के अध्ययन में, राजनीति के अध्ययन में। और ये काल वही है 1947, आप समझ लीजिए, यानी 1945 से लेके उन्नीस सौ इक्यानवे, यानी कोल्ड वॉर का ही काल है। ये शीत युद्ध के काल में तो 45 से 90 यानी 45 साल हम माने, 45 वर्ष के इस काल में दुनिया तीन भागों में एक तरीके से बटी हुई थी। एक भाग जो अमेरिका और अमेरिका से प्रभावित था, क्या था? अमेरिका और अमेरिका से प्रभावित। इस नक्शे में आप देखिए, अमेरिका को जिस रंग में दिखाया गया है, पश्चिमी यूरोप के देशों को भी उसी रंग में और ऑस्ट्रेलिया को भी उसी रंग में। ठीक, तो ये तो हो गया अमेरिका से प्रभावित देश। उसके बाद सोवियत संघ को दिखाया गया है और सोवियत संघ के साथ उसके देशों को सोवियत संघ के रंग में दिखाया गया है। ये देश कौन से हैं? पश्चिमी यूरोप के पूर्व के देश। समझने की कोशिश करिए, पश्चिमी यूरोप की यदि मैं बात करता हूं तो पश्चिमी यूरोप का यदि मैं एक गोला बनाऊं तो पश्चिम, ये तो पश्चिमी यूरोप हो गया, पर इस पश्चिमी यूरोप के पूर्व के हिस्से में जो देश हैं जो रूस की सीमा से लगे हुए हैं, वे देश रूस के रंग में दिखाए गए हैं। मैं फिर दोहरा दूं इस बात को, यूरोप, यूरोप के बाद पश्चिमी यूरोप, पश्चिमी यूरोप का पूर्वी हिस्सा जो सोवियत संघ की सीमाओं से लगा हुआ है, वह सोवियत संघ के प्रभाव में है। दूसरे शब्दों में पश्चिमी यूरोप दो भागों में बटा है, आधा भाग रूस से प्रभावित है सोवियत संघ से, और आधा भाग अमेरिका से प्रभावित है। तो ये तो हो गया दूसरा विश्व। पहला तो विश्व है जो यूएसए का नेतृत्व में, दूसरा विश्व है सोवियत संघ के नेतृत्व में। अब तीसरा विश्व देखिए, इसमें भारत भी है, इस बात को देखिएगा।
तीसरी दुनिया इसे कहते हैं। क्या कहते हैं हिंदी में? तीसरी दुनिया। तीसरी दुनिया के देशों में अविकसित देश, आर्थिक रूप से कमज़ोर देश या आर्थिक रूप से जो अभी बढ़ रहे हैं, ऐसे देश आते हैं। गरीब देश, आर्थिक रूप से बढ़ते हुए देश, आर्थिक रूप से कमज़ोर देश, ये तीसरी दुनिया के देश हैं। और ये अधिकतर देश जो हैं, ये गत 45 वर्षों में स्वतंत्र हुए। कोल्ड वॉर के काल में, शीत युद्ध के काल में ये स्वतंत्र हुए। 1945 में जब दूसरा विश्व युद्ध समाप्त हुआ, उसके बाद अधिकतर देश स्वतंत्र हुए, जो उससे पहले 1945 से पहले किसी न किसी अन्य देश के गुलाम थे, किसी न किसी अन्य देश के अंतर्गत उनके साम्राज्य का हिस्सा थे। आपने पढ़ा होगा, अमेरिका का कई देशों पे कब्जा था, इंग्लैंड का कई देशों पे कब्जा था, जिसमें भारत भी एक था। ऐसे ही पुर्तगाल का कई देशों पे कब्जा था, जर्मनी का कई देशों पर कब्जा था, फ्रांस का कई देशों पे कब्जा था। ये जो पूर्वी यूरोप जो आप देख रहे हैं, ये पूर्वी यूरोप के कई देश दुनिया के कई देशों पर कब्जा किए बैठे थे और उसके साथ अमेरिका भी था और यूएसएसआर भी था। इन लोगों ने कई देशों पर कब्जा किए बैठे थे। तो 1945 में जब विश्व युद्ध खत्म हुआ और स्थितियाँ बदली बदली स्थिति के बाद बहुत से देशों को स्वतंत्र होने का मौका मिला, जिसके कई कारण थे। मुख्य कारण था कि जिन देशों के अंतर्गत ये छोटे-छोटे देश आ रहे थे, जिन शक्तिशाली देशों के अंतर्गत ये छोटे-छोटे देश आ रहे थे, वे शक्तिशाली देश स्वयं द्वितीय विश्व युद्ध में बुरी तरह आर्थिक नुकसान पा लिए थे। बुरी तरह उनकी स्थिति बहुत बुरी हो गई थी, आर्थिक स्थिति। वे इस काबिल नहीं थे कि वे अब अपने अंदर के दूसरे देशों को चला सकें, तो उन्होंने स्वतंत्रता देना, और भी बहुत से कारण स्वतंत्रता देना स्वीकार कर दिया। तो इस प्रकार मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि 1945 के बाद 1990 के बीच जो शीत युद्ध का काल है, उसी काल में लगभग बहुत से देश स्वतंत्र भी हुए। ये जो तीसरा रंग दिख रहा है, ये उन स्वतंत्र, नव स्वतंत्र, विकासशील, निर्धन देशों का गुट है, जिसे तीसरी दुनिया कहते हैं, और उसमें भारत भी एक। स्थितियाँ बदल रही हैं। अब भारत भी एक विकसित देशों की श्रेणी में कतार में खड़ा है, लेकिन हम जिस समय की बात कर रहे हैं 1990 तक की, उस समय ये स्थिति थी। तो आपको स्पष्ट हो गया कि दुनिया तीन दुनिया मानते हैं। पहली दुनिया जिसका नेतृत्व अमेरिका, दूसरी दुनिया जिसका नेतृत्व यूएसएसआर, तीसरी दुनिया जिसमें कोई एक देश नेतृत्व नहीं कर रहा था, लेकिन सब एक साथ चल रहे थे। उसमें अधिकतर पूरा का पूरा अफ्रीका आप देखिए, पूरा का पूरा साउथ अमेरिका देखिए, और भारत और साथ में मिडिल ईस्ट के देश, ये जो छोटे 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 देश थे, ये सब तीसरी दुनिया के देश थे। अगला नक्शा हम बढ़ते हैं। थ्री वर्ल्ड ऑर्डर को जानने के बाद अब अगले नक्शे में हम जाएं तो अब हम आते हैं सोवियत संघ का वह नक्शा जो उसके विघटन या टूटने के पहले का है। आप देखिए, सोवियत संघ लिखा हुआ Union of Soviet Socialist Republic, उसे क्या कहते थे अंग्रेजी में? Union of Soviet Socialist Republic, USSR, और हिंदी में उसे कहते हैं सोवियत संघ। तो याद रखेंगे आप कि हम लोग जो बात कर रहे हैं वो सोवियत संघ की कर रहे हैं। सोवियत संघ और रूस अलग अलग हैं, इस बात को ख्याल रखेंगे। उस पर हम आगे चर्चा करेंगे कि सोवियत संघ और रूस अलग अलग कैसे हैं। अब इस नक्शे के यदि आप देखते हैं तो जिस रंग में सोवियत यूएसएसआर दिखाया गया है, दूसरे देश जो हैं उसके पड़ोस में, उसके पूर्व में जो देश हैं, उसके पश्चिम में जो देश हैं, पश्चिम में जो देश हैं वो भी यूएसएसआर का हिस्सा है विघटन के पहले। कब और विघटन कब हुआ था? मैंने बताया था 1990 में। विघटन के पहले के का नक्शा यह है, ठीक, जिसमें सोवियत संघ के टूटने से जो देश स्वतंत्र हुए उनको अलग रंगों में बताया गया है। अब अगले नक्शे में हम आए, अगला नक्शा क्या बोलता है देखें जरा थोड़ा सा। सोवियत संघ, रिपब्लिक, यूएसएसआर, ये जानने के बाद अब देखिए भारत के साथ क्या स्थिति है। और इस नक्शे में भारत को केंद्र लेकर ये समझने की आपको कोशिश करनी है कि भारत से मिडल ईस्ट कितना दूर है। देखिए लिखा हुआ मिडल ईस्ट। मिडल ईस्ट किसी एक देश का नाम नहीं है। मिडल ईस्ट यानी मध्य पूर्व। मध्य पूर्व क्या? एशिया। एशिया के मध्य पूर्व के कुछ देशों के ग्रुप को मिडल ईस्ट कहते हैं। जैसे भारत को, भारतीय क्षेत्र को क्या बोलते हैं? साउथ एशिया। क्या बोलते हैं? साउथ, दक्षिण एशिया में भारत स्थित है।
दक्षिण पूर्वी, और ये हम बात कर रहे हैं मिडिल ईस्ट यानी मध्य पूर्व, एशिया के पूर्व में। और देखिए ये मध्य पूर्व की जब हम बात करते हैं तो उसमें जो देश आते हैं वो कौन-कौन से हैं, थोड़ा इस नक्शे में देखिए। बहुत बड़े अक्षरों में यहाँ पर इराक लिखा हुआ है। इराक, मध्य पूर्व एशिया के देशों में इराक लिखा हुआ है। और उसके अलावा कुछ अन्य देश भी हैं जिसमें अरब आता है, ईरान आता है, अम, अम, यमन आता है, अदन आता है, आदि आदि। आपको केवल अपना ध्यान केंद्रित करना है इराक पर और मिडिल ईस्ट के क्षेत्र पर, और ये जानने की कोशिश करिए, ये अपने दिमाग में बैठाने की कोशिश करिए कि मिडिल ईस्ट जो है वो अफ्रीका से लगभग जुड़ा हुआ है, बहुत निकट है। भारत से दूरी आपको अपने दिमाग में बैठानी होगी कि देखिए भारत और मिडिल ईस्ट के बीच में कौन से देश आते हैं, भारत से मिडिल ईस्ट कितना दूर है। मात्र पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बाद मिडिल ईस्ट की सीमा शुरू हो जाती है। मात्र अफगानिस्तान और पाकिस्तान या पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बाद मिडिल ईस्ट के देश प्रारंभ हो जाते हैं। सो इस नक्शे में आपने ये समझने की कोशिश की भारत के साथ मिडिल ईस्ट के क्या भौगोलिक संबंध हैं, क्या दूरियां हैं। और वहीं देखिए यूरोप, यूरोप का नक्शा दिया है और फिर छोटे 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 देश फिर दिए हुए हैं। हमारे इस विषय का एक केंद्र बिंदु ये छोटे छोटे देश भी रहेंगे, मिडिल ईस्ट और यूरोप के वे छोटे छोटे देश। अब अगले नक्शे में हम समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर रूस और अमेरिका जो एक दूसरे के प्रतिद्वंद्वी हैं इस काल में, उनकी क्या स्थिति है। यहाँ पे लिखा हुआ है रशिया। वास्तव में देखा जाए तो ये रशिया नहीं है, ये यूएसएसआर है। वास्तव में देखा जाए तो ये रशिया नहीं है, यूएसएसआर है। नीचे देखिए चाइना, उसकी भौगोलिक स्थिति कितना बड़ा है, और यूनाइटेड स्टेट्स। कल्पना करिए यूएसएसआर कितना विशाल देश है। यूएसएसआर के अंदर यूएसए और चाइना जैसे विशाल देश समाहित हो जाएंगे, और उसके बाद भी यूएसएसआर बड़ा है। इतना विशाल देश। ये जो रशिया शब्द जो आया है, जब यूएसएसआर का विघटन हुआ 1990 में, किस वर्ष? 1990 में। ये वही वर्ष है जब शीत युद्ध समाप्त हुआ।
शीत युद्ध और रूस के विघटन में क्या संबंध है सोवियत संघ के, ये हम बाद में पढ़ेंगे। अभी आप जान लीजिए कि रूस का सोवियत संघ का विघटन हुआ 1990 में। ये वही वर्ष है जब शीत युद्ध समाप्त हुआ और जब सोवियत संघ टूटा तो 15 राज्यों में टूटा। कितने राज्यों में? 15 राज्यों में। उसमें से एक राज्य कहलाता है रशिया। क्या? उसमें से एक राज्य कहलाता है रशिया, रूस जिसे हिंदी में कहते हैं। अब आप देख लीजिए, इस नक्शे को बताने का तात्पर्य यह है कि रशिया जो सोवियत संघ का एक हिस्सा था, वो स्वयं कितना बड़ा है। सोवियत संघ उससे भी ज़्यादा बड़ा था। यही तो मायने हुए ना। रशिया सोवियत संघ का एक हिस्सा था। सोवियत संघ 1990 में टूटा। कितने राज्यों में? 15 राज्यों में। उनमें से एक राज्य कौन था या एक देश कौन था? रशिया। तो अब देखिए, रशिया सोवियत संघ के टूटने के बाद कैसा दिख रहा है और स्वयं में वह कितना बड़ा है, यूनाइटेड स्टेट्स से, अमेरिका से और चाइना से। और भारत तो उसके सामने बहुत छोटा है। भारत का पड़ोसी राज्य है, लेकिन बहुत छोटा है। तो अब आपने समझने की कोशिश की है कि विघटन कब हुआ, आपने जानने की कोशिश की रशिया और सोवियत संघ में क्या अंतर है, और आपने ये भी जाना कि रशिया स्वयं कितना विशाल है, टूटने के बाद भी वो सोवियत संघ से अलग होने के बाद भी वो अमेरिका की तुलना में बहुत बड़ा है। अब अगला नक्शा क्या कहता है, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। इसमें अब आप देखिए, दोनों दोनों देशों का मैप दिया हुआ है विश्व में। एक रंग में अमेरिका और एक रंग में रशिया। यानी जो मैंने पूर्व में बात बताई उसी चीज़ को यहाँ पर पुनः बाकी सब देशों को हटाकर आपको केवल आपका ध्यान इन दो देशों पे तुलना हम करना चाहते हैं। देखेंगे अमेरिका के साथ उसी रंग का एक और छोटा सा क्षेत्र ऊपर अलग से बना हुआ है। ये क्या है? ये अमेरिका का हिस्सा है, अमेरिका का एक राज्य है। अमेरिका के द्वारा कब्जा किया हुआ कोई क्षेत्र नहीं है। अमेरिका का मूल राज्य है और उसका नाम है अलास्का। ये अमेरिका का एक ऐसा राज्य है जो अमेरिका की मुख्य भूमि से अलग है, कनाडा के ऊपर है। अमेरिका के ऊपर कनाडा है, कनाडा के ऊपर अलास्का है। बस ये आपकी जानकारी के लिए आपको याद रखना है कि वो दूसरे रंग में दिया हुआ जो क्षेत्र दिखा रहा है वह क्षेत्र भी अमेरिकी क्षेत्र ही है और उसका नाम अलास्का है, जो अमेरिका के बावन राज्यों में से एक राज्य है। ठीक, और आपने दोनों देशों की स्थिति को देख लिया, अमेरिका और रूस एक दूसरे से कितनी दूर हैं। इस नक्शे से एक चीज़ और साफ होती है जो छोटे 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 देश दिख रहे हैं, जिसकी मैं चर्चा बार बार कर रहा हूँ, ये अब कहाँ आ रहे हैं? अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में स्थित हैं। महासागर आता है और महासागर से लगा हुए छोटे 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 देश हैं। और रूस एक तरफ़ है, पूर्व की तरफ़ इन देशों के, और अमेरिका इन देशों के पश्चिम की तरफ़ है। चलिए अब अगले नक्शे में हम बढ़ते हैं। अगला नक्शा क्या बताता है हमें? इस अगले नक्शे में अब आप केवल यूएसएसआर का नक्शा देख रहे हैं। किसका नक्शा देख रहे हैं? देखिए, इस नक्शे में रशा को बताया गया है टूटने के बाद। टूटने का वर्ष क्या है? 1990। टूटने का वर्ष क्या है? 1990। टूटने के बाद रूस की विशालता को आप समझ सकते हैं। और जो अन्य चौदह देश टूटे, उनके नाम बाजू में देखिए लगातार दिए हुए हैं। उनके नाम बाजू में लगातार दिए हुए हैं, टूटने के बाद उनके नाम। ब्रैकेट में सब में एस एस आर लिखा हुआ है, सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक, यानी वो पहले सोवियत संघ का हिस्सा थे, पहले अर्थात 1990 से पहले सोवियत संघ का हिस्सा थे, और अब टूट के देखिए क्या हो गया है। और उसके बाद भी उस टूटे हुए सोवियत संघ के एक देश जिसका नाम रशिया है, उसकी विशालता देखिए। तो इस नक्शे में आपको केवल इस बात से वाकिफ करने के लिए लाया है कि सोवियत संघ स्वयं कितना विशाल था। आज सोवियत संघ का एक टुकड़ा रशिया कहलाता है और अन्य जो छोटे-छोटे टुकड़े हैं देखिए वो उसकी पश्चिमी सीमा पर हैं, बिल्कुल पश्चिमी सीमा पर। और वहीं पर अन्य और छोटे-छोटे देश हैं जो हम आगे देखेंगे। बिल्कुल देखिए, जो तीर दिख रहा है इन देशों के बीच में लिखा हुआ तीर, ये तीर कहाँ पर हैं? वो देश हैं, लेकिन नाम जहाँ लिखा हुआ है और तीर जहाँ बना है उसके बीच में और भी कुछ देश हैं जो वास्तव में पश्चिमी यूरोप कहलाता है। वो देश कौन से हैं? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अगले नक्शे में। तो आप एक तरीके से इनको दिमाग में बैठा लीजिए कि सोवियत संघ के पड़ोसी देश कैसे टूटे। अब यहाँ देखिए, वही चीज़ को फिर से बताया गया है, सोवियत संघ का टूटना और टूटने के बाद ये जो विभिन्न रंगों में जो देश दिख रहे हैं, ये किसी समय सोवियत संघ का हिस्सा थे। विभिन्न रंगों में जो देश दिख रहे हैं ये सोवियत संघ का हिस्सा थे और उन्हीं में से एक था रशिया। रशिया की विशालता और अन्य छोटे देशों की, अन्य उसके पुराने देशों के छोटे-छोटे देश, ये सब मिलकर क्या बनाते थे? सोवियत संघ। दूसरे शब्दों में आपको ये लगने लगा होगा कि सोवियत संघ के टूटने के बाद इन पंद्रह देशों में रशिया नाम का देश सबसे ज़्यादा बड़ा है तो सबसे ज़्यादा ताकतवर होगा, सही बात है। सोवियत संघ के टूटने के बाद सोवियत संघ की जो विरासत है, जिसे हम अंग्रेजी में लेगेसी कहते हैं, उस विरासत का या उसका उत्तराधिकारी कौन बना? रशिया। बाकी देश छोटे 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 थे, उनकी न कोई पूछ परख थी, ना उनका कोई वास्तव में कोई ताकत रह गई, लेकिन ये स्वतंत्र रह गए। ठीक, अब अगले नक्शे की ओर बढ़ें। इस अगले नक्शे में देखिए नंबर दिया हुआ है क्रमवार। ये ये भी वही नक्शा है, मूल रूप से इसी चीज़ को बताया गया है। हम इसके बाद अगले नक्शे में जाते हैं फिर से, और यहाँ पर इस अगले जो नेक्स्ट आप देख रहे हैं, इसमें आप देखिए मिडिल ईस्ट, ये जो क्षेत्र है केवल मिडिल ईस्ट को दिखा रहा है। ये केंद्रित है कहाँ? मिडिल ईस्ट में। भारत को देखें और फिर उसकी तुलना करें, भारत और इराक एक दूसरे से कितनी दूर हैं। भारत और इराक, और उसके बीच में क्या-क्या आता है? पाकिस्तान, अफगानिस्तान और ईरान, और फिर इराक। मैं आपका ध्यान एक और छोटे से देश की ओर आकर्षित करना चाहूँगा। यदि आप गौर से देखें तो इराक के दक्षिण में, यानी इराक के नीचे एक छोटा सा देश लिखा हुआ है, पर्शियन गल्फ से छूता हुआ, जिसका नाम है कुवैत। क्या नाम है? Kuwait, K U W A I T, Kuwait. आपको ये याद रखना है कि आपने कुवैत को नक्शे में देखा है। आपको याद रखना है कि कुवैत और इराक की सीमा लगी हुई है। आपको याद रखना है कि कुवैत और ईरान की सीमा भी लगी हुई है। आपको याद रखना है कि कुवैत पर्शियन गल्फ में स्थित है। पर्शियन गल्फ को हिंदी में क्या बोलते हैं? फारस की खाड़ी। क्या बोलते हैं? फारस की खाड़ी। और कुवैत के दक्षिण में या दक्षिण पश्चिम में सऊदी अरब और अन्य राज्य, बहरीन, कतार, अरब अमीरात, ओमान आदि आ जाते हैं। आपको बस ख्याल रखना है इराक कहाँ है, कुवैत कहाँ है। कुवैत उसके दक्षिण में है, बहुत छोटा देश। और कुवैत के बाद पर्शियन गल्फ है, फारस की खाड़ी। ये खाड़ी का क्या अर्थ होता है? खाड़ी का क्या अर्थ होता है? पानी जहां तीन ओर से घिरा हुआ हो।
देखिए यहाँ पर पारस की खाड़ी, पर्शियन गल्फ। तो आपको इस नक्शे में भारत को देखिए, फिर उसके बाद केंद्रित करिए अपना ध्यान इराक की स्थिति पर, उसके बाद देखिए कुवैत कहाँ है और पर्शियन गल्फ कहाँ है। ईरान उससे लगा हुआ है, इतना भी आप थोड़ा याद रखें, ठीक। तो ये हुआ आपका मिडल ईस्ट का एक नक्शा, मिडल ईस्ट इस क्षेत्र को कहते हैं। अब अगले नक्शे की ओर जाएं और इस अगले नक्शे में दिखाया गया है एक नया देश। देश का क्या नाम लिखा है? क्यूबा। क्यूबा कहाँ है अन्य देशों की तुलना में? इससे जानने से पहले हम देख लें कि क्यूबा जो देश है उसके नीचे एक जगह लिखा हुआ है ग्वांटेनामो बे। क्या लिखा है? ग्वांटेनामो बे। फिर से देखें, क्यूबा के नीचे एक लिखा हुआ है ग्वांटेनामो बे, राइट। ये क्या है, क्यों इसका जिक्र हो रहा है? किसी घटनाक्रम को लेकर इस पर हम आगे बात करेंगे, पर आप अपने मन में देखिए क्यूबा और क्यूबा के दक्षिण के हिस्से में ग्वांटेनामो बे है, क्यूबा के दक्षिण में। अब क्यूबा कहाँ है, चलिए आगे हम देखते हैं, शायद आपको वो भी स्पष्ट हो जाएगा। अच्छा, नीचे ग्वांटेनामो बे जो है वो नीचे कैरिबियन आइलैंड से जुड़ा हुआ है। कैरिबियन आइलैंड या कैरिबियन सी, इसका संबंध किससे है आपको मालूम है? आपने सुना है निश्चित रूप से, जो लोग क्रिकेट में रुचि रखते हैं वे जानते होंगे कि कैरिबियन कंट्री जो क्रिकेट खेलता है उसका नाम है वेस्ट इंडीज़। क्या नाम है? West Indies. वो कैरिबियन कंट्री कहलाता है क्योंकि वो कैरिबियन सी से लगा हुआ है। वेस्ट इंडीज़ कैरिबियन सी से लगा हुआ है, इसलिए वेस्ट इंडीज़ कहलाता है। और मैं कहने का तात्पर्य यह है कि वेस्ट इंडीज़ के आसपास कहीं क्यूबा है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ग्वांटेनामो बे क्यूबा, एक इसकी लोकेशन क्या है। अगले नक्शे में देखिए, फिर से वही क्यूबा दिया हुआ है, नीचे कैरेबियन सी है और उसके बीच में फिर लिखा हुआ है ग्वांटेनामो बे, और ग्वांटेनामो बे के बाजू में लिखा हुआ है US naval military naval base. Naval base मतलब नौसैनिक अड्डा। हमने कुछ समय पूर्व ये जाना था कि यूएसए की सेना की उपस्थिति दुनिया में कहाँ कहाँ है। उन्हीं में से एक जगह ये है। आपको याद होगा कि लगभग पूरे विश्व में तीन चौथाई हिस्सों में अमेरिका की फौज किसी न किसी कारण से, किसी न किसी रूप में उपस्थित है। चाहे सहमति से उन देशों के, चाहे इन देशों पर दबाव से, चाहे इन देशों पर अपने प्रभाव से किसी न किसी कारण से उपस्थित है। एक जगह ये है, क्यूबा नहीं, क्यूबा में अमेरिकन फौज की उपस्थिति नहीं है। क्यूबा के नीचे एक बे है, एक खाड़ी है, गल्फ है, खाड़ी नहीं गल्फ। उस गल्फ में ग्वांटेनामो नाम की एक जगह है, वहाँ पर का ये नक्शा है जो कैरिबियन सी से लगा हुआ है। अब चलिए हम अगले नक्शे की ओर बढ़ें। इसमें क्या दिया हुआ है ये देखिए। ये नक्शा आपको बताएगा कि क्यूबा अन्य देशों की स्थिति में भौगोलिक दृष्टि से कहाँ पर स्थित है। देखिए, आपको क्यूबा दिख रहा है, सी यू बी ए। क्यूबा के ऊपर अमेरिका है, समुद्री दूरी है, लेकिन ऊपर में यूएसए है जिसे संयुक्त राज्य अमेरिका कहते हैं, और क्यूबा के पास वेस्ट इंडीज है। दूसरे शब्दों में क्यूबा जो है वो नॉर्थ अमेरिका महाद्वीप और साउथ अमेरिका महाद्वीप के लगभग बीच में स्थित है, और इसके सबसे निकट कौन सा देश है? मैक्सिको। और अमेरिका का एक हिस्सा लगभग छूता हुआ क्यूबा तक जाता है। अमेरिका का एक जमीनी हिस्सा क्यूबा को लगभग छूता है। गौर से देखिए, पश्चिम की तरफ मैक्सिको है और अन्यथा ये सब जगह समुद्र से घिरा हुआ है। इसके निकट अन्य देशों में एक वेस्ट इंडीज नाम का देश है जो कई द्वीपों में है। वेस्ट इंडीज जो है वो कई द्वीपों का देश है। तो हम अब विश्वास है कि आप समझ गए होंगे क्यूबा कहाँ है। क्यूबा एक देश है और हमारा जो अध्याय है वह क्यूबा पर तो है ही, लेकिन मुख्य उसके बाद ग्वांटेनामो बे क्यूबा के पास ही बिल्कुल नीचे है। तो ग्वांटेनामो बे, फिर क्यूबा, उत्तरी अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका, मैक्सिको और अन्य महासागर, ये हमने देखा।